हेलो my YouTube family, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे, सेहतमंद होंगे। और मौसम काफ़ी ख़राब चल रहा है, बारिश हो रही है हल्की हल्की सी, तो सभी की तबीयत ख़राब हुई हुई है, कोल्ड हो रखा है अच्छा खासा। तो यहाँ पे मैं शाम के खाने की तैयारी कर रही हूँ। तो मैं बना रही थी कद्दू की सब्ज़ी, जो झटपट बन के रेडी हो जाती है कम इंग्रेडिएंट में। तो वही मैंने सोचा कि चलिए आप लोगों के साथ में शेयर करती हूँ। तो यहाँ पे बच्चों के चल रहे हैं एग्ज़ाम, तो वो लोग एग्ज़ाम की भी तैयारी कर रहे हैं। और दोनों की तबीयत बहुत ख़राब हुई पड़ी है बच्चों की, दोनों को अच्छा खासा कोल्ड हो रखा है। और पता नहीं क्या है, ये बड़े वाले बेटे को तो हमेशा ही जब भी इसका पेपर रहता है ना तो इसकी तबीयत ज़रूर से ख़राब होती है।
इनके एग्ज़ाम चल रहे हैं पर इनकी हो रही है तबीयत ख़राब। अच्छी खासी वाली सर्दी हो रखी है इनको खूब तेज। इधर ये अपनी मस्ती में मस्त अप, अपने बाल संवारते हुए। इसके अलावा और कोई काम ही नहीं है। पढ़ाई वढ़ाई तो करना नहीं होता है।
ये ये रही बुक बुक खुली हुई है।
वो बुक तो खोल के रख लो उसमें क्या है? नहीं नहीं पढ़ाई करता है लास्ट मोमेंट पे करता है पर कर लेता है है ना?
hello guys, कैसे हैं आप लोग? आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल नहीं, आप सबके चैनल को Sandhya is cocking में। तो आज हमारी किचन में बन रही है कद्दू की सब्जी।
Are channel भी बोल सकते हैं।
हाँ, कद्दू की सब्जी। सो देखते हैं आज कैसे खिलती है ये। मतलब अच्छी तो लगती है, मम्मा अच्छी बनाती हैं, पर खिलती नहीं है कद्दू की सब्जी।
I hate
और क्या बोलते हैं, अभी शाम के ब्रेकफास्ट के लिए मम्मा भुट्टे उबाल रही हैं। मतलब वो अच्छे लगते हैं उबालने के बाद, मतलब कुछ उबाल रही हैं, कुछ सेक रही हैं। तो मैं तो सेके वाले खाऊंगा क्योंकि नींबू लगा के मज़ा आ जाता है उनमें।
नहीं ये सेक
यहाँ पे ये भुट्टे रखे थे, ये लेकर के आए थे, तो मैंने सोचा कि चलिए मैं बॉईल कर देती हूँ इनको। तो तीन चार सीटी आने तक इन्हें नमक डाल के, पानी डाल के और तीन बिसल इनमें लगा लेंगे। और आप इनको निकाल के चाट भी बना सकते हो, खीरा, प्याज, टमाटर, हरा धनिया, हरी मिर्ची डाल के, चाट मसाला डाल के।
सो, क्या बोलते हैं गाइस, ट्वेंटी थ्री थ्री तक मेरे पेपर्स चलेंगे। सो, तब तक हमारा रेगुलर व्लॉग्स नहीं आ पाएगा। आ, हमारा पेपर ख़त्म होगा, मतलब अभी ट्वेंटी थ्री तक मम्मा हमको पढ़ाएंगी, तब तक फ्री नहीं रहेंगी तो व्लॉग्स नहीं आ पाएगा। तो जब मम्मा फ्री हो जाएंगी उसके बाद से हमारे रेगुलर व्लॉग्स आने लगेंगे। कभी कभी एक आध बार मिस हो जाते हैं क्योंकि हो ही जाते हैं, पता नहीं कुछ तो दिक्कत हो ही जाती है। So be ready for our vlog. इधर कद्दू की सब्ज़ी बनने जा रही है। तो आज हम लोग आपको बताते हैं कि ईजी सी बहुत फास्ट recipe झटपट बन जाने वाली। तो देखिए, आप फॉलो कीजिए मम्मा की।
तो यहाँ पे मैं रिफाइंड ऑयल ले लूँगी कढ़ाई में और राई, मेथी दाना, सौंफ और हींग, जीरा ये सब डाल देंगे। उसके बाद में डालेंगे हरी मिर्ची और करी पत्ता। खूब सारा करी पत्ता डालना है क्योंकि इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा होता है, पर किसी किसी को नहीं भी अच्छा लगता है, बट डालिएगा। कद्दू में बहुत अच्छा आता है कसूरी मेथी और आ, करी लीव्स का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। पर मैंने कसूरी मेथी तो यहाँ डाली नहीं थी, करी पत्ता ही इनफ था। और उसके बाद में मैंने ये स्किन सही थी, मैंने कद्दू काट लिया था। आ, क्योंकि अभी तो बहुत अच्छे कद्दू आ रहे हैं, बिल्कुल ही नरम नरम से, तो इजीली वो सीज जाते हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है कि वो नहीं सीजेंगे करके। तो ऐसे भी बना सकते हो आप छिलका सहित ही। और नमक डाल देंगे, नमक डाल के ढक देंगे इसको और होने देंगे पाँच छः मिनट करीबन इसको। पानी वानी नहीं डालना है, बिना पानी के भी ये बहुत अच्छी बन जाएगी, गल जाएँगे कद्दू। अभी सीज़न के हैं ना कद्दू, तो उतना ज़्यादा टाइम लगता नहीं है सीजने करने में। और फिर पाँच से छः मिनट बाद लाल मिर्ची पाउडर, थोड़ा सा हल्दी पाउडर और तीखी वाली लाल मिर्ची डालिए तो फिर लाल मिर्च पाउडर आप स्किप कर देना, पर डालना चाहे तो डाल लीजिएगा। और धनिया पाउडर भी थोड़ा सा ही डालना है, ज़्यादा नहीं डालना है। फिर थोड़ा सा गुड़ डालेंगे, गुड़ ना डालना चाहें तो शक्कर डाल सकते हो और आमचूर पाउडर डालेंगे थोड़ा थोड़ा सा क्वांटिटी में, ज़्यादा में नहीं, क्योंकि मैंने खुद ही कद्दू की सब्ज़ी बहुत ज़्यादा बहुत कम बनाई थी दो लोगों के लिए, क्योंकि मेरे दोनों बच्चे नहीं खाते हैं कद्दू की सब्ज़ी, तो हम दोनों हस्बैंड वाइफ के लिए ही बनाई थी मैंने। तो बिल्कुल ही थोड़ा सा मतलब आधी चम्मच मैंने इसमें गुड़ डाला था और आधी से भी कम चम्मच मैंने वो डाला था खटास के लिए ये आमचूर पाउडर। और ये बन के यम्मी टेस्टी बहुत अच्छी सब्ज़ी तैयार है। और यहाँ पे ये जा रहे हैं ट्यूशन। और अब मैं नेक्स्ट डे पे आ गई हूँ, तो ये नेक्स्ट डे की क्लिप है। तो पोहा गला के रखा था मैंने पोहा बनाने के लिए, पर वो पोहा के लिए यूज़ नहीं हुआ, तो फिर मैं इसका कुछ और यूज़ कर रही हूँ। हम इसके बनाएंगे अप्पे। तो <coughs> इसको जो है पोहे को मैंने मिक्सी जार में डाल लिया है और इसमें आधा कप मैंने डाली है रवा, सूजी जो होती है वो डाली है। और एक लीडल भर के मैंने डाला है इसमें, मतलब आधे कप ही मैंने डाला है इसमें दही, हरी मिर्च डाली है, कम तीखी ही है, और करी पत्ता डाला है वही खूब सारा, क्योंकि करी पत्ता फ्लेवर की हम यहाँ पे अप्पे बना रहे हैं। डाल के देखिएगा बड़ा ही अच्छा टेस्ट आता है। और ये डाल के ये पीस के पीस लेंगे हम, ये डाल के थोड़ा सा पानी डाल के। और इधर एक खीरा, नहीं सॉरी खीरा नहीं, गाजर है, कैरेट, कैरेट और प्याज क्रश कर लेंगे, जो ग्रेटर रहता है ना अदरक किसनी, बस उसी से। और यहाँ पे मुझे भी इतनी भयंकर वाली सर्दी हो गई है दूसरे दिन कि मुझसे बोलने की भी नहीं बन रही है। <laughs> तो ये वो बैटर हम निकाल लेंगे साइड में, एक बॉल में बड़े से में, और इसमें डालेंगे नमक, स्वाद के हिसाब से नमक डालेंगे। सब्जी भी है और ये सब पीस के भी रखा है। हींग डालेंगे स्वाद के लिए। ये सामान जो पीस पास मतलब किसके हमने रखा है वो मिला देंगे इसमें। और अब डालेंगे हम बेकिंग सोडा। आधा चम्मच बेकिंग पाउडर था और आधे चम्मच से कम था बेकिंग सोडा। बेकिंग पाउडर की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा रहती है और सोडे की क्वांटिटी थोड़ी कम रहती है। सोडे की आ, कम रहती है बेकिंग पाउडर से। अब ये अप्पे पेन ले लेंगे, उसमें ऑयल डाल देंगे थोड़ा थोड़ा और फिर जो बैटर हमने बना के रखा है, इसे मैंने ज़्यादा देर रेस्ट भी नहीं कराया था और तुरंत तान ही ये बना के और ये सारी कैविटीज़ में ऑयल डाला थोड़ा थोड़ा और ये सारा बैटर इसमें पोर कर दिया और ढक ढक के बना लेंगे और ये भी बहुत टेस्टी लगे थे। मतलब छोटी मोटी भूख के लिए तुरंत तान बनने वाला मतलब नाश्ता है, आप कुछ भी बैटर तैयार करो और बस बन के रेडी है।